सो चलिए गाइस, टॉपिक का नाम लिखिए। यहाँ पर फिर से वही कहानी है, रिडक्शन मेथड है जिससे आपको क्या बनाना है, Amines. लेकिन इस बार जो सबस्ट्रेट है वो अलग अलग है। इस बार हम लोग एमाइड का रिडक्शन कराएंगे और उसे एमाइन बना के देखते हैं सबसे पहले। सो लिखिए रिडक्शन ऑफ एमाइड। सो पहला जो मेथड आज की वीडियो का है that is reduction of amide. बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से उसको चेक करिएगा, रिडक्शन ऑफ एमाइड। अब आप एक बात बताइए, एमाइड है क्या? एक्चुअल में ये कार्बोक्सिलिक एसिड का डेरिवेटिव ही तो है। अगर मैं एमाइड को लिखूं तो क्या लिखूंगा, RCO, और यहां पर हम लगाते हैं NH2। और कार्बोक्सिलिक एसिड के डेरिवेटिव्स का, इनफैक्ट कार्बोक्सिलिक एसिड का रिडक्शन किसने किया था? Lithium aluminium hydride, which is the best reducing agent. Clear होता है? तो एमाइड का रिडक्शन भी कौन करने वाला है? Lithium aluminium hydride. बहुत ही स्पेसिफिक है, रिड्यूसिंग एजेंट, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बहुत ही ज्यादा स्पेसिफिक होते हैं। क्लियर होता है? सो यहां पर कार्बोक्सिलिक एसिड और उसके डेरिवेटिव के रिडक्शन ज्यादातर लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से ही हो जाते हैं। क्लियर हो गया? सो चलिए अब देखिए जरा ध्यान से, इसका हमें रिडक्शन कराना है। सबसे पहले मैं यहां पर केमिकल रिएक्शन लिखूंगा, उसके बाद मैं आपको इसका मैकेनिज्म भी बताने वाला हूं, तो चेक करिएगा। सबसे पहले रिएक्शन, रिएक्शन में क्या सीन है। सबसे पहले आपने मान लीजिए यहां पर एमाइड लिया, ये एमाइड है, ठीक है। अब इसका कराना है रिडक्शन। जरा सोचो रिडक्शन का मतलब क्या होता है। एमाइड से आपको एमाइन बनाना है। रिडक्शन का मतलब होता है रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन। क्लियर हो गया? आपको ऑक्सीजन को हटाना है, और अगर आपने यहां से ऑक्सीजन को हटाया तो एक कार्बन की दो वैलेंसी फ्री होंगी, उसको दो हाइड्रोजन देने हैं। क्लियर हो गया? सो सिंपल सा काम करना है, मतलब इस कार्बन को दो हाइड्रोजन देने और ये ऑक्सीजन हटाना है। और ये काम कौन कर सकता है? ये काम कर सकता है लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड। एरो पे लिखा है लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, मतलब समझ लो कि हो गया। साथ में वाटर भी होता है, ठीक है, लेकिन उसका कुछ खासा काम नहीं है, वो आपको मैकेनिज्म में बताऊंगा, लेकिन लिखा मिले तो आपको टेंशन नहीं लेना है। क्लियर हो गया? सो यहाँ पर लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ये काम आसानी से कर सकता है। यहां से इस ऑक्सीजन को हटा देगा, इस कार्बन को दो हाइड्रोजन दे देगा, और ये कन्वर्ट हो जाएगा किसके अंदर, जरा चेक करो, फाइनली RCH2NH2 के अंदर, मतलब ये एमाइन में कन्वर्ट हो गया। क्लियर होता है सब लोगों को? ये एमाइड अब एमाइन में कन्वर्ट हो गया। बहुत ही सिंपल केमिकल रिएक्शन है, लेकिन मैकेनिज्म इसकी बहुत ही वंडरफुल है, ठीक है। सो यहां पर मैं खत्म भी कर सकता हूं, कुछ नहीं है इसके अंदर, लेकिन मैकेनिज्म देखने से आपको अंदाजा लगता है, आइडिया होता है, आपकी समझ बढ़ती है ऑर्गेनिक में। तो मैं आपको यहां पर मैकेनिज्म बताने जा रहा हूं, उसको जरा चेक करिएगा, ठीक है। सो यहां पर मैकेनिज्म लिखता हूं। So will talk about mechanism. देखिए सबसे पहले आप गौर करिए कि लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ये है क्या, उसका स्ट्रक्चर कैसे होता है। तो आप जब गूगल पे सर्च करेंगे तो सीन कुछ ऐसा बनेगा। देखिए सबको पता है कि जो एल्यूमिनियम है वो 13 नंबर ग्रुप से आता है, ठीक है। उसके बाद वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं 3, तो उसने क्या किया, 3 हाइड्रोजन को अपने साथ जोड़ लिया। यहां पर ये 3 हाइड्रोजन अपने साथ जोड़े, ठीक है, क्योंकि इसके पास 3 ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन थे, 3 हाइड्रोजन अपने साथ जोड़ के AlH3 बना लिया। लेकिन क्या अभी इसका ऑक्टेट पूरा है क्या? नहीं, इसका ऑक्टेट पूरा नहीं है, इसके पास 6 ही इलेक्ट्रॉन है। तो इसका मतलब इसको 2 इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत है। पता है बहुत सारे बच्चे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की स्ट्रक्चर नहीं जानते, तो मैं आज आपको स्ट्रक्चर बता रहा हूं, उसी के बिहाफ पे इसका मैकेनिज्म समझ में आएगा। सो फाइनली यहां पर क्या हुआ है, देखिए 3 हाइड्रोजन से इसका ऑक्टेट पूरा नहीं हुआ, इसको 2 हाइड्रोजन की जरूरत है। उस केस में क्या होएगा जरा चेक करो। यहां पर लिथियम और एक हाइड्रोजन, आपको पता है कि लिथियम इलेक्ट्रॉन डोनर होता है और उस केस में ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होता है। तो ये क्या करेगा, ये अपना एक इलेक्ट्रॉन इसको देगा। अगर इसने अपना एक इलेक्ट्रॉन इसको दिया तो ये खुद किस में कन्वर्ट हो गया, Li+ में। और ये अगर इलेक्ट्रॉन लेगा तो ये खुद किस में कन्वर्ट हो गया, H- में। ध्यान से देखना, लिथियम इलेक्ट्रोपॉजिटिव है, एक मेटल है, ये इलेक्ट्रॉन डोनर होता है, इसने इलेक्ट्रॉन डोनेट किया इस हाइड्रोजन को, तो यहां पर ये खुद Li+ में कन्वर्ट हो गया। इस केस में जो हाइड्रोजन है बेसिकली वो H- में। अब देखिए एल्यूमिनियम और लिथियम में फर्क बहुत है, क्लियर होता है। ये ग्रुप नंबर 1 में आता है, वो ग्रुप नंबर 13 में आता है, तो बहुत ज्यादा जिद्दी है ये, बहुत जिद्दी इन the sense ये बहुत ज्यादा रिएक्टिव है, ये बहुत ईजिली इलेक्ट्रॉन अपना एक डोनेट कर देगा। अब यहां पर होगा क्या, हमें पता है कि इस एल्यूमिनियम को इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत है, इस केस में जो हाइड्राइड है वो एल्यूमिनियम को जाके क्या देगा, इलेक्ट्रॉन्स देगा, क्लियर होता है, और लिथियम उसके साथ जाके जुड़ जाएगा। अब सोचिए जरा, अगर इसने एल्यूमिनियम को इलेक्ट्रॉन दिए तो फाइनली ये किस में कन्वर्ट हो गया, जरा देखो AlH और टोटल 3 हाइड्रोजन पहले थे, एक ये रहा, तो 4 हो गए। और उस केस में एल्यूमिनियम पे माइनस आएगा, आएगा कि नहीं आएगा, जरा सोचो। इसने तो इलेक्ट्रॉन दे दिए तो एल्यूमिनियम पे आएगा माइनस, क्योंकि एल्यूमिनियम ने इलेक्ट्रॉन लिए हैं, और ये है माइनस वाला स्पीसी और लिथियम वाला है प्लस वाला स्पीसी, ये दोनों साथ में रहेंगे। इसी को बोलते हैं लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड। उसको उस जगह पे लिखने के बजाय मैं इसके आगे लिख देता हूं, चलो ये लो, ये लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड होता है। ये होता है एक्चुअल में स्पीसी, जो बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होता है। सो फाइनली लिथियम पे होता है प्लस, एल्यूमिनियम हाइड्राइड जो AlH4 दिखाई दे रहा है उसमें एल्यूमिनियम पे माइनस होता है। ये कितना इंटरेस्टिंग है जरा चेक करो। तो ये स्ट्रक्चर है ओवरऑल अगर देखें तो मैंने उसको यहां पे बना दिया, बता देता हूं। लिथियम ने एक इलेक्ट्रॉन दे दिया हाइड्रोजन को, खुद प्लस में चला गया, ये H- में। अब क्योंकि इसके पास इलेक्ट्रॉन है डोनेट करने को, तो एल्यूमिनियम की मदद करता है और उसका ऑक्टेट पूरा कराता है। तो टोटल एल्यूमिनियम के साथ 4 हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं और जिसपे एल्यूमिनियम पे माइनस का साइन है। अब ये चीज आपको ध्यान रखनी है क्योंकि यहां पर यही वर्क करेगी। तो चलो अब मैं आपको इसका मैकेनिज्म बताता हूं। तो सबसे पहले अब खास बात क्या है जरा चेक करो। ये जो आपके पास स्पीसी दिखाई दे रही है कौन सी, मैं यहां पर लिखता हूं AlH4, और ओवरऑल इस स्पीसी पे क्या है, माइनस का चार्ज है, यस, और वो माइनस का चार्ज एक्चुअल में एल्यूमिनियम पर है। इनकी क्या खास बात है, इसके पास क्या है, इसके पास H- है देने को, ये ध्यान रखना है आपको, इनके पास H- है देने को।
हाइड्राइड आयन है देने को, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए मैं आपको इसका मैकेनिज्म बताता हूं। देखिए यहां पर सबसे पहले ये रहा हमारा एमाइड, ठीक है। ऑक्सीजन को मैं ऊपर लिख देता हूं, ध्यान से उसको चेक करना, क्लियर होता है। और यहां पर मैंने लिख दिया NH2, सबको समझ में आ गया। इस H2 में इसको भी खोल दिया, हालांकि जरूरत नहीं थी, उसमें इस नाइट्रोजन के पास है इलेक्ट्रॉन डोनेट करने को। अब देखिए जरा ध्यान से, यहां पर जैसे आप इसकी रिएक्शन कराओगे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से, तो पता है आपको लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड का काम होता है H- ion देना, जो वहां पे दिख भी रहा है, इनके पास एक्स्ट्रा H- यानी कि हाइड्राइड आयन होते हैं। अब इस पीसी को गौर से देखो, इस पीसी में जो कार्बन है वो बेचारा कार्बन है। ऐसा क्यों? क्योंकि ऊपर ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, इधर भी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, इसका मतलब इसको इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत। सबको समझ में आ गया। तो इस केस में यहां पर ये जो एक हाइड्राइड आयन है जो इस एल्यूमिनियम के पास होगा, इस स्ट्रक्चर को पूरी खोलता हूं, जरा ध्यान से इसको चेक करना। एल्यूमिनियम के पास टोटल 4 है हाइड्रोजन, 1 2 3 और ये 4, क्लियर हो गया। और इस एल्यूमिनियम पे क्या है, माइनस, यही है ना स्ट्रक्चर अभी हमने देखी। तो इस केस में जो हाइड्राइड है ये क्या करेगा, ये हाइड्रोजन अपने दोनों इलेक्ट्रॉन निकालेगा, ध्यान से इसको चेक करेगा, वैसे भी एक्स्ट्रा ही है, और ये क्या करेगा, इस कार्बन को अप्रोच करेगा। उस केस में अब एल्यूमिनियम ने अपना इलेक्ट्रॉन खो दिया, फिर से इसका ऑक्टेट इनकम्प्लीट हो गया। इस केस में जब ये इसको अप्रोच करेगा तो कार्बन 5 बॉन्ड तो बना नहीं सकता है, तो उस केस में ये ऑक्सीजन क्या करेगा, पाई इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचेगा, खींच लिए। अब इस ऑक्सीजन के पास इलेक्ट्रॉन आ गए, अब इस एल्यूमिनियम को इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, तो इस केस में ये जो पूरी स्पीसी है वो कहां जुड़ जाएगी जाके, इस ऑक्सीजन से। दोबारा समझिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये मैंने बना दिया AlH4-। उस केस में सबसे पहले ये जो हाइड्राइड है वो दोनों इलेक्ट्रॉन लेता है, यहां से खींचता है और इस कार्बन के साथ बॉन्ड बनाता है। अब कार्बन 5 बॉन्ड तो बना नहीं सकता, उस केस में एक बॉन्ड टूटेगा, ये पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होते हैं ऑक्सीजन की तरफ, तो ऑक्सीजन पे इलेक्ट्रॉन आ गए। इस केस में जो बाकी बची हुई स्पीसी है, क्योंकि अभी इसका ऑक्टेट पूरा नहीं है, क्योंकि ये खींच लिए इसने इलेक्ट्रॉन, तो ये सारी स्पीसी जुड़ जाती है ऑक्सीजन के साथ। क्या बनेगा जरा चेक करिए। तो मैं इसको इस तरफ बनाता हूं, ठीक है, तो ध्यान से उसको चेक करिएगा। ये है R, उसके बाद यहां पर हो गया कार्बन, कार्बन के साथ ऊपर लगा हुआ है ऑक्सीजन, ध्यान से इसको चेक करिएगा, ठीक है। सो फाइनली इसने इलेक्ट्रॉन खींचे और उसको दे दिए। सो फाइनली इसके साथ क्या जुड़ा होगा, AlH3, और एल्यूमिनियम पर अभी भी माइनस है। ऐसा क्यों? क्योंकि एल्यूमिनियम ने अगर यहां से इलेक्ट्रॉन खो दिए तो उसको इलेक्ट्रॉन दिया किसने, इस ऑक्सीजन ने, तो ये जुड़ गया उसके साथ जाके। सबको समझ में आता है। और यहां पर ये जो हाइड्रोजन है वो इसके साथ जाके जुड़ गया, तो यहां पर ये हाइड्रोजन जुड़ गया। अब बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से चेक करिएगा। और यहां पर ये नाइट्रोजन तो है ही, इसके पास दो दो हाइड्रोजन है, ठीक है, और एक लोन पेयर भी है। ये दिखाई दे रहा है सबको। ये स्पीसी बनेगी, बहुत इंपॉर्टेंट है, सिंपल भी है।
अब क्या होगा जरा चेक करो। फाइनली अब ध्यान से इसको चेक करना, आगे का सीन क्या है। तो हाइड्रोजन एक तो जुड़ गया, अभी एक हाइड्रोजन की जरूरत और है, क्लियर होता है। अब देखिए क्या होगा, अब इस केस में नाइट्रोजन क्या करेगा, अपना लोन पेयर यहां डोनेट करेगा। जैसे ही डोनेट करेगा ये पूरा का पूरा स्पीसी यहां से बाहर हो जाएगा, ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन लेगा और यहां से बाहर निकल जाएगा, which is very much interesting. Actual में रिडक्शन का मतलब होता है रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन। अब जरा सोचिए, अगर इसका रिडक्शन कराना है इसका मतलब खुद का ऑक्सीडेशन कराएगा, इसका मतलब पूरी स्पीसी ऑक्सीजन लेगी। अब देखिए आगे का क्या सीन है, तो प्लस अब जो सीन बन रहा है, ठीक है, सॉरी एरो लगा देता हूं, अब सीन जो बन रहा है उसको चेक करिएगा, देखिए जरा ध्यान से। सो फाइनली नाइट्रोजन ने यहां डोनेट किया और ये पूरी स्पीसी बाहर हो गई। तो क्या बना, यहां पर ये R, उसके बाद यहां पर CH double bond NH2 और यहां पर आ गया प्लस। दिखाई दे रहा है सब लोगों को, दिखाई दे रहा है, बहुत इजी है। और वो स्पीसी बाहर निकल गई, अभी भी कार्बन की वैलेंसी कंप्लीट है। अब वो जो स्पीसी बाहर निकली है वो क्या है, वो मैं आपको इस तरफ लिख देता हूं, यहां जरा ध्यान से इसको देखिएगा, उस तरफ लिख रहा हूं, ठीक है। वो क्या है जरा चेक करो, ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन खींचे तो ऑक्सीजन पे माइनस आ जाएगा, तो यहां पर AlH3, इस पे तो माइनस है ही, इस ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन खींच लिए तो इस पे भी माइनस है, दिखाई दे रहा है। अब मैं उनके हाइड्राइड्स को मैं क्या करता हूं, ये तीन है तो यहां पर दो लिख के और एक यहां लिख देता हूं। क्लियर हो गया सब लोगों को। अब देखिए यहां पर ये स्पीसी भी इतनी स्टेबल नहीं है, ऐसा क्यों, क्योंकि नाइट्रोजन पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी नाइट्रोजन की ज्यादा होती है और उस पर प्लस का साइन है, तो वापस इलेक्ट्रॉन को खींचेगा। उस केस में क्या करता है, इस कार्बन को फिर से इलेक्ट्रॉन की जरूरत पड़ेगी, तो ये जो हाइड्रोजन है फिर से इस कार्बन की मदद करता है, जिससे ये पाई इलेक्ट्रॉन्स वापस से नाइट्रोजन को मिल जाते हैं और फाइनली आपका प्रोडक्ट तैयार हो गया। अगर आप ध्यान से देख रहे हो तो फाइनली क्या बना, R, उसके बाद CH, एक हाइड्रोजन पहले से था, एक हाइड्रोजन वहां से आ गया तो दो हो गए। उसके बाद यहां पर क्या है, NH2। Clear हो गया, RCH2NH2, amine आपका तैयार हो गया। क्लियर हो गया सब लोगों को। और वहां पर जो स्पीसी बच गई वो मैं यहां पर लिख देता हूं, जरा चेक करो वहां पर क्या बचा। वहां पर देखिए यहां पर ऑक्सीजन पे है माइनस और साथ में AlH2, क्योंकि हाइड्रोजन एल्यूमिनियम ने खो दिया है, और साथ में लिथियम पहले से था ही प्लस। तो देखिए अब लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड का ऑक्सीडेशन हो चुका है, इसके साथ ऑक्सीजन जुड़ चुका है, और यहां पर जो एमाइड आपने लिया था उसका रिडक्शन हो गया, वह एमाइन में कन्वर्ट हो गया। क्लियर होता है। सो ये टोटल मैकेनिज्म है, वो बहुत इंटरेस्टिंग है। वैसे इसको बताने के तरीके बहुत हैं, लेकिन जो बेस्टेस्ट वे है जो आज के टाइम पे ऑर्गेनिक में पढ़ाया जाता है यूनिवर्सिटीज में, आगे जब आप पढ़ोगे तो वो ये वाला मेथड है। तो मैंने आपको सुपर मेथड बताया जो एक्चुअल में एग्जिस्ट करता है, जिसकी एक्सेप्टेंस ज्यादा है, तो इस चीज को समझिए। So finally guys, I hope आप लोगों को ये सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। स्क्रीनशॉट ध्यान से ले लीजिए, ले लिया। सो एक बार फिर से मैं आप लोगों को रिकॉल करवा देता हूं। ये है हमारे लिए एमाइड, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड इसका रिडक्शन करवाएगा और इसको एमाइन में कन्वर्ट करेगा। तो अगर इसका रिडक्शन हो रहा है तो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड खुद का ऑक्सीडेशन करवाएगा। इस केस में यहां पर ये दो हाइड्रोजन लूज करेगा और अपने साथ ऑक्सीजन को जोड़ेगा, सिंपल। तो एट the end यही हुआ है।